स्टापलस की सीरियल गुम है किसी के प्यार में में सही एक बार फिर बन रही है दुलहन सही सज रही है सवर रही है दूसरी ओर विराण भी सज रहा है शेरवानी में खुप को बार बार आईने में निहार रहा है क्योंकि विराण बहुत खुश है सही को वो अपनी दुलहन दुबारा जो बनाने वाला है और बस इसी खुशी के साथ विराण घर से निकलता है सही भी दूसरी ओर नवारी साड़ी में हरे रंग की बांगडियों यानि चूडियों के साथ सुन दर से नत के साथ खूब छान यानि खूद प्यारी लग रही है, लेकिन हाथों में हैं किसी की फोटो, और सई के मन में बहुत सारे सवाल है, आखिर किसी की फोटो हैं सई के हाथ में, सई के हाथ में हैं विराट, विनायक और सवी की फोटो, क्योंकि सई का हमेशा से यही सपना रहा है, कि विराट और दोन को अपना दूला बनाने वाली है ऐसा कैसे होगा ये भी हम आपको अभी बताते हैं विराट मंड़प में पहुंचेगा सही से शादी करने लेकिन वहाँ सही सत्या का हाथ थाम लेगी विराट ने अपने प्यार का इजहार सही से कर दिया है और पाखी को मना भी कर दिया है कि वो अपनी बागे की जिंद्वी सही के साथ ही बिताना चाहता है लेकिन सही का ऐसा मानना है कि वो किसी कभी घर तोड़ना नहीं चाहती और शायद यही वजह होगी वो अपने सपनों को छोड़ अपने अतीव को भूलकर वर्दमान का हाथ थामेगी और विराट देखता ही रह जाएगा उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था किस सही उसको छोड़ किसी और के बारे में कभी सोच भी सकती है लेकिन जब वो मंडब पे पहुंचेगा और देखेगा सही के माथे में सिंदूर है उसके गले मंगल सित्र है जो विराट के नाम का नहीं है यह सब विराट का बुरा लगता है कि आखिर विनायक को पत्र लेखा से अलग करके वो किस तरह खुश रह पाएगी इसलिए वो डिसाइड करती है कि वो विनायक को लेकर जाने का सपना छोड़ देगी वो चमहान निवास में सिर्फ विनायक को अपना बनाने आए थी उसे अपने साथ ले जाने आए थी लेकिन अब वो इस सपने को छोड सत्या का हाथ थाम लेगी विराट को पत्र लेखा से अलग करना और फिर उसे अपना बनाना ये सई का मकसद कभी नहीं था वो पत्र लेखा और विराट की रिष्टे को कभी तोड़ना नहीं चाहती इसलिए वो ऐसा कदम उठा सकती है इस शादी का क्या फ्यूचर होगा क्या ये शादी सच में होगी इस सीरिल से जुड़े हर अपडेट के लिए हमारे चानल को फॉलो जरूर करें